भाई लास्ट क्लास में हमने डिस्कस तो ये कर ही लिया था कि bronsted lowry concept क्या होता है। इसमें जो मेन कंसेप्ट मैंने आपको बताया था कि अगर कोई भी एसिड है तो उसका एक कॉन्जुगेट बेस होता है। एसिड कॉन्जुगेट बेस, एसिड से कॉन्जुगेट के बेस कैसे बनाएंगे हम? H माइनस करके। अगर इससे मैंने H को माइनस कर दिया कॉन्जुगेट बेस बना। अब ये वाली जो बात है ये सबसे मेन बात है जो मैं बोलने जा रहा हूं। अगर कॉन्जुगेट बेस वीक है, इफ के साथ है बात, अगर कॉन्जुगेट बेस वीक बेस है, वीक बेस का मतलब ये है कि ये H लेना नहीं चाहता, ये मतलब है वीक बेस का, तो जो एसिड होगा कॉन्जुगेट एसिड वो स्ट्रांग होगा, हम बोलेंगे इसको कि ये स्ट्रांग है। अगर एसिड कोई भी है दुनिया का, मुझे नहीं पता कौन सा एसिड है, मैं उसे AH मान लेता हूं बस, H इसलिए कि H देने वाला ही एसिड होता है। अब ये A कोई भी पार्ट है, HCl है, HBr है, H2O है, या whatever you want to take, जब ये H डोनेट कर देगा तो A नेगेटिव बनेगा। अगर ये स्ट्रांग है, अगर की बात हो रही है, अगर आपको मैं बता देता हूं कि ये स्ट्रांग है तो इसका कॉन्जुगेट बेस जरूर वीक होगा हंड्रेड पर, जितना ये स्ट्रांग होगा उतना ये वीक होगा। एंड वाइस वर्सा, अगर ये वीक है, मान लो एसिड बहुत वीक है तो बेस स्ट्रांग है, बेस स्ट्रांग का मतलब ये H बड़ी तेजी से लेना चाहेगा और इसका कॉन्जुगेट एसिड H देना नहीं चाहेगा, वीक एसिड हो जाएगा। तो ये वाली बात आपको दिमाग में रखनी है कि acid base concept क्या था। यहां तक हमने लास्ट क्लास में बड़ी अच्छी तरह से पढ़ ली थी बात सारी की सारी, और अब हम आज की क्लास में जो पढ़ा है पढ़ना है वो प्रोसीड करते हैं। जैसे एसिड बेस हो गया, ये H3O पॉजिटिव एसिड, इसका कॉन्जुगेट बेस, ये बेस कॉन्जुगेट एसिड, मैंने अभी आपको बताया एसिड बेस, ये एसिड फर्दर, इसको बोल देंगे बेस, इस बेस के साथ कौन रिलेटेड है? एसिटिक एसिड, ये दोनों रिलेटेड हैं। तो मैं इनकी रिजेम्बलेंस शो करने के लिए यहां पर वन लिख देता हूं, वन लिख देता हूं। Acid one is related with base one with the exchange of H positive. इसी तरह से ये दूसरा एसिड जो है रिवर्स के लिए, उसे मैं इससे डिस्टिंक्ट करने के लिए टू लिख देता हूं यहाँ, acid two base two. Acid two base two is related with the exchange of H positive. H3O positive एक H दे देगा तो वाटर बन जाएगा, वाटर एक H ले लेगा तो H3O पॉजिटिव बन जाएगा।
ये bronsted lowry concept कहलाता है। और bronsted lowry concept में हम कॉन्जुगेट acid base को चेक करके डिसाइड करते हैं acid strength की एंड बेस स्ट्रेंथ की। इतना पार्ट हमने ये लास्ट क्लास में किया था। अब यूटिलिटी इसकी क्या है, मेन एप्लीकेशन इसकी क्या है, utility of Bronsted Lowry concept. बहुत सारे मॉलिक्यूल ऐसे हैं जो Bronsted Lowry concept is not limited to molecule but includes even the ionic species act as acid और बेस। बहुत सारे सब्सटेंस ऐसे हैं जिन्हें हम बेस कह सकते हैं जिसमें OH नहीं है, फिर भी हम उसे बेस बता रहे हैं यहाँ। जैसे अभी तक जो आर्हीनियस ने बोला था उसने बेस किसे बोल दिया था? उसने बेस उसे बोला था जिसके पास OH होता है। OH नहीं है अगर किसी के पास, मैं तो यहाँ Cl नेगेटिव को भी बेस कह रहा हूं ना bronsted lowry concept के अकॉर्डिंग। थोड़ा एक्सटेंडेड हो गया ये, ये थोड़ा सा बढ़ गया। Cl नेगेटिव एक H को गेन कर सकता है कहीं से, तो Cl नेगेटिव बेस, हालांकि इसके पास तो OH नहीं है, ये तो एक अकेला एक आयन है Cl नेगेटिव। तो bronsted lowry concept थोड़ा एक्सटेंडेड था इसके कंपैरिजन। बहुत सारे सब्सटेंस जिसमें OH नेगेटिव प्रेजेंट नहीं होते, फिर भी हम उनके बेसिक बिहेवियर को एक्सप्लेन कर सकते हैं। जैसे अमोनिया है, अमोनिया के पास नहीं होता OH, NH3, लेकिन लोन पेयर तो है इसके पास। जब मैं इसमें कोई HCl ऐड करता हूं तो HCl एसिड होगा, ये अपना H देगा, ये H गेन कर लेगा, गेन कर लेगा तो क्या बनाएगा, NH3 से NH4 पॉजिटिव बना देगा, प्लस Cl नेगेटिव बना देना चाहिए इसे। NH4 पॉजिटिव प्लस Cl नेगेटिव जो बनाया, ये अब अमोनिया का कॉन्जुगेट एसिड, अमोनियम आयन का कॉन्जुगेट बेस अमोनिया, तो अमोनिया को मैं बेस बोल सकता हूं। ये एक्सप्लेनेशन किया जा सकता है। जो नॉन एक्वस मीडियम है उसमें भी हम एक्सप्लेन कर सकते हैं। अच्छी काम की बात क्या है यहाँ, जो नॉन एक्वस मीडियम है उन नॉन एक्वस मीडियम में भी वाटर के बिना भी, अब यहां कोई वाटर नहीं लिया गया, देखो अमोनिया एंड HCl में वाटर कहां लिया हमने, वाटर के बिना भी हम बता सकते हैं कि अमोनिया जो है वो एक बेस है, HCl एसिड है। तो एक इसकी यूटिलिटी ये थी, यानी ये कुछ बेटर था इस कंसेप्ट के कंपैरिजन में जो हम जिसे Arrhenius concept बोल रहे होते हैं। यहां तक आई होप के बात समझ आ गई होगी।
आगे देखते हैं इसके बाद लिमिटेशन की बात, कमियां इसमें भी थी। अब कुछ कमियां दूर कर दी इसने Arrhenius concept की, लेकिन फिर भी इसमें काफी कमियां रहीं। वो क्या कमियां थी वो हमें देखनी है कि क्या-क्या कमी ऐसी हैं जो भी bronsted lowry concept में रह गई। It could not explain the reaction occurring non protonic solvent. अब बात ऐसी आई कि दुनिया में बहुत सारे कंपाउंड ऐसे भी देखे गए जहां पर H था ही नहीं, H नहीं था उनमें, और वो फिर भी एसिड की तरह से एक्ट कर रहा है। भाई ठीक है, लोन पेयर तो आपने बोल दिया कि OH नहीं तो लोन पेयर चल जाएगा, लेकिन बहुत सारे सब्सटेंस ऐसे भी पाए गए जिनमें H नहीं था, फिर भी वो एसिड की तरह से एक्ट कर रहे थे। मैं वो एग्जाम्पल डायरेक्ट अभी नहीं देना चाहता, आपको एकदम से समझ आ जाएगी बात आपको अदरवाइज, लेकिन अभी मैं सिर्फ एग्जाम्पल दूंगा कि कौन से, जैसे BCl3 है, BCl3 acid की तरह से एक्ट करता है, इसके बावजूद भी कि इसमें कोई H नहीं है, H नहीं दे सकता है, जब है ही नहीं तो देगा कहां से, लेकिन फिर भी ये एसिड की तरह से एक्ट कर रहा है। तो ये एक्सप्लेनेशन नहीं दे पाया था Bronsted Lowry concept. It can not explain the reaction between acidic oxide like carbon dioxide. अब कार्बन डाइऑक्साइड है, जैसे हम बोलते हैं कार्बन डाइऑक्साइड को एसिडिक ऑक्साइड है, तो भाई क्यों है एसिडिक ऑक्साइड, H तो है नहीं इसमें। Sulphur dioxide is acidic oxide, H तो है नहीं। जबकि ब्रॉन्स्टेड concept तो ये कहता है कि एसिड वो होते हैं जो H देते हैं अपना, बेस वो होते हैं जो H लेते हैं, तो इसमें तो H नहीं है, फिर भी ये एसिड की तरह से एक्ट कर रहा है। तो ये बात थोड़ी केयरफुली आपको देखनी होगी। बेसिक ऑक्साइड के बारे में, जैसे कैल्शियम ऑक्साइड बेसिक ऑक्साइड क्यों है, बेरियम ऑक्साइड, मैग्नीशियम ऑक्साइड, इसका एक्सप्लेनेशन नहीं दिया जा सकता। और बिना सॉल्वेंट की प्रेजेंस के बहुत सारे जो रिएक्शन हो जाते हैं उनको कोई एक्सप्लेन ये नहीं कर पाया। इसी तरह से सब्सटेंस, जैसे मैंने अभी एग्जांपल दिया बोरोन ट्राइफ्लोराइड, एल्यूमिनियम ट्राइक्लोराइड, इनमें हाइड्रोजन नहीं होता, फिर भी ये प्रोटॉन ना होने के बावजूद भी ये एसिड की तरह से एक्ट करते हैं। समझ आ गई बात ये?
एक मिनट होल्ड करना। सबसे पहले तो हमने एक कंसेप्ट acid base के लिए पढ़ा, कौन सा? Arrhenius concept. दूसरा bronsted lowry concept. तीसरे एक और कंसेप्ट की जरूरत पड़ी क्योंकि कुछ यहाँ लिमिटेशंस आ रही थी। जो lewis concept है, lewis concept ये कहता है कि जिन मॉलिक्यूल के पास खाली ऑर्बिटल्स होते हैं, वेकेंट ऑर्बिटल होते हैं, वो मॉलिक्यूल एसिड होते हैं। एच हटा दिया लुईस ने, जरूरत नहीं है एच की। जिन मॉलिक्यूल के पास खाली ऑर्बिटल हैं वो लुईस एसिड्स हैं, और जिनके पास लोन पेयर है वो लुईस बेस है। ये फाइनल कंसेप्ट रहा एसिड एंड बेस का। हाँ ठीक है, बहुत सारे सब्सटेंस जैसे H पॉजिटिव वाले हैं, H पॉजिटिव वाला इसमें चल जाएगा क्योंकि इसके पास भी खाली ऑर्बिटल होता है, H पॉजिटिव के पास भी। अमोनिया है, अमोनिया जो bronsted lowry concept था, अमोनिया उसे बेस कहता था, अमोनिया को बेस कहता था ब्रॉन्स्टेड कंसेप्ट, तो यहाँ तो सेम है, वो कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। तो अमोनिया H को डोनेट करेगा, तो यहाँ बस H का नाम लिए बिना उसने खाली ऑर्बिटल बोल दिया। अब चाहे वो खाली ऑर्बिटल H के पास है या H के अलावा किसी और के पास है, जैसे एल्यूमिनियम क्लोराइड है या बोरोन ट्राईहाइड्राइड है। ये हमने पी ब्लॉक में पढ़ा था जब बोरोन ट्राईहाइड्राइड के वेकेंट ऑर्बिटल को हम आउटर शेल में तीन इलेक्ट्रॉन है ना, तीन बॉन्ड बना दिए सिग्मा, तो छह इलेक्ट्रॉन हो गए टोटल, एक खाली ऑर्बिटल है बी एच थ्री के पास। बॉन्डिंग वाला चैप्टर यूज करते हुए इसको ये बना के देखो। सबसे पहले खाली ऑर्बिटल जब आ गया तो अमोनिया ने क्या किया, अपना लोन पेयर इसको डोनेट कर दिया। अमोनिया ने जब अपना लोन पेयर डोनेट कर दिया तो क्या बना, NH3 lone pair donate हुआ, BH3 बन गया। अब ये बोला जाएगा कि बेस है अमोनिया, BH3 बोला जाएगा कि एसिड है। जिनके पास भी एक लोन पेयर डोनेट करने के लिए होता है वो लुईस बेस कहलाते हैं, जिनके पास एक लोन पेयर गेन करने के लिए होता है वो लुईस एसिड कहलाते हैं। एक लोन पेयर गेन करने के लिए क्या चाहिए, खाली ऑर्बिटल, वेकेंट ऑर्बिटल रिक्वायर्ड है। एक कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनेगा जो बाद में अगर पॉजिटिव एंड नेगेटिव के बीच में बन रहा है तो वो एक सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड की तरह से ऐड किया जाए, जो एक लोन पेयर एक्सेप्ट कर सकते हैं। ये पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को ध्यान से पढ़ना, लोन पेयर है ये। पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन किसे कहते हैं, इलेक्ट्रॉन के पेयर को ही तो लोन पेयर कहा जाता है। ये ऑक्सीडेशन रिडक्शन नहीं है भाई, प्लीज थोड़ा सा इस बात को समझ के कर लेना। कभी सोचो कि एक मैग्नीशियम था, उसने दो इलेक्ट्रॉन दे दिए, दो इलेक्ट्रॉन देकर मैग्नीशियम टू पॉजिटिव बना दिया, ऐसी बात नहीं कही जा रही है आपसे, कंफ्यूजन मत करना, मिक्स मत कर देना चीजों को।
ये इसने अपने इलेक्ट्रॉन रखे अपने पास ही, अमोनिया ने दिए नहीं, लेकिन बॉन्ड भी बना लिया BH3 के साथ। कोऑर्डिनेट बॉन्ड तो ऐसा ही होता है ना, ये परमानेंट नहीं दे दिए इसने, इलेक्ट्रोवैलेंसी नहीं है ये। जो ऑक्सीडेशन रिडक्शन में पढ़ते हो आप, वो परमानेंट डोनेशन कर देते हैं इलेक्ट्रॉन का, परमानेंटली गेन कर लेते हैं। रिडॉक्स एक अलग चीज है, लुईस acid base concept अलग चीज है। ये दे रहा है मतलब अपने पास तो रखेगा ही, फिर भी देगा, और कोऑर्डिनेट बॉन्ड इन दोनों के बीच में बन जाएगा। ऐसा नहीं कि दोनों इलेक्ट्रॉन इसे दे दिए, NH3 2 पॉजिटिव बन गया, ऐसा नहीं करना। तो यहां से कुछ कंफ्यूजन लग सकता है कि इलेक्ट्रॉन पेयर एक्सेप्ट करना और इलेक्ट्रॉन पेयर डोनेट करना, यहां कुछ कंफ्यूजन लग सकता है। उस कंफ्यूजन को हटाने के लिए मैंने आपको बता दिया कि रेडॉक्स रिएक्शन एक अलग चीज है और ये जो हम यहाँ कंसेप्ट पढ़ रहे हैं ये बिल्कुल एक अलग बात है, दोनों बिल्कुल अलग-अलग चीजें हैं। इसको आपको अच्छी तरह से बात को समझ करके करना होगा। Molecule in which the central atom has incomplete octet, incomplete octet होगा जब ही तो वैकेंट ऑर्बिटल होगा बोरोन ट्राइफ्लोराइड के पास। बना करके देखना, ये बोरोन के आउटर शेल में तीन इलेक्ट्रॉन है, एक ने फ्लोरीन से बॉन्ड बना लिया, एक ने फ्लोरीन से बॉन्ड बना लिया, एक ने फ्लोरीन से बॉन्ड बना लिया। तो भाई ये इलेक्ट्रॉन रहे कहां रहे थे? One S one, one S two, two S two, two P one, ये कॉन्फ़िगरेशन था। जब एनर्जाइज स्टेट में आएगा तो पी में दो इलेक्ट्रॉन हो जाएंगे, एस में एक रह जाएगा। ये कॉन्फ़िगरेशन है बोरोन का एक्साइटेड स्टेट में। फ्लोरीन ने कंबाइन किया, फ्लोरीन ने कंबाइन किया इसके साथ, फ्लोरीन ने कंबाइन किया, ये तीन तो बॉन्ड पेयर हो गए, तो दो और दो चार और दो छह इलेक्ट्रॉन हो गए। एक ये खाली ऑर्बिटल है ना, ये शो कर रहा हूं मैं यहां। जिनके पास भी खाली ऑर्बिटल ये निकल गया, चाहे वो पी ऑर्बिटल है चाहे वो डी ऑर्बिटल खाली निकल जाता है, तो ये लुईस एसिड कहलाएंगे। अब आप इन्हें लुईस एसिड कह सकते हो, इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ये। BCl3 के पास भी मैंने एक बना के दिखा दिया ये, AlCl3 के पास भी, BeCl2 के पास भी एक की जगह दो खाली ऑर्बिटल होते हैं। ये सब के सब लुईस एसिड बोले जाएंगे। बड़ी इंपॉर्टेंट बात है, बना करके देख लोगे एक बार फिर याद रहेगा कंसेप्ट, फिर नहीं भूलोगे। चाहे ये पी, ये तो मैंने जो अभी ये वाला जो ऑर्बिटल मैं लिख रहा हूं ये पी ऑर्बिटल है, हाइब्रिडाइज पी ऑर्बिटल है, अनहाइब्रिडाइज सॉरी। और अगर डी ऑर्बिटल भी कहीं खाली निकल गया तो भी आप इसको लुईस एसिड बोलने का अधिकार रखते हो। जैसे SiF4, सिलिकॉन के पास तो चार इलेक्ट्रॉन है, फिर भी क्यों खाली ऑर्बिटल? कौन सा खाली ऑर्बिटल? एक S, three S three P, कॉन्फ़िगरेशन जब आप बनाओगे, बनाना है एटॉमिक नंबर लिख करके सिलिकॉन का, सिलिकॉन कार्बन के नीचे होता है, कार्बन का ही कॉन्फ़िगरेशन है, तो फ्लोरीन के साथ, फ्लोरीन के साथ, फ्लोरीन के साथ, चार फ्लोरीन से कंबाइन कर गया, ऑक्टेट भी पूरा हो गया, फिर कहां से आ गया खाली ऑर्बिटल? ये थ्री एस है, ये थ्री पी है, ये थ्री डी ऑर्बिटल खाली पड़े हुए हैं। ये थ्री डी ऑर्बिटल की वजह से ये बोला जाएगा कि लुईस एसिड है। बहुत सारे एलिमेंट्स ऐसे होते हैं जिनमें डी ऑर्बिटल की वजह से Lewis acid, S I F four, S N C L four, phosphorus pentafluoride, phosphorus pentachloride, ये सब लुईस एसिड की तरह से इसलिए एक्ट करते हैं क्योंकि इनके पास आउटर शेल में या तो पी ऑर्बिटल खाली हैं या डी ऑर्बिटल खाली हैं। और भी बहुत सारे मॉलिक्यूल्स हैं। कुछ मॉलिक्यूल ऐसे हैं जैसे molecules having multiple bond between atom of dissimilar electronegativity. For example, हम देख सकते हैं कुछ में मल्टीपल बॉन्ड हैं मॉलिक्यूल्स में, मल्टीपल बॉन्ड होने के बाद भी वो वैकेंट ऑर्बिटल अवेलेबल होते हैं इनमें। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड है, एक एग्जांपल ये आया, एक एग्जांपल सल्फर डाइऑक्साइड का आ गया। अब जब हम इन्हें देखते हैं एग्जाम्पल को तो लगता है कि इनमें तो खाली ऑर्बिटल है ही नहीं। बात सही भी है, कार्बन डाइऑक्साइड में नहीं है, फिर क्यों लुईस एसिड की तरह से ये एक्ट कर रहा है? फिर ये इसलिए लुईस एसिड की तरह से एक्ट कर रहा है क्योंकि ये इलेक्ट्रोनेगेटिव है ऑक्सीजन, ये कार्बन लेस इलेक्ट्रोनेगेटिव है। आपने रेजोनेंस में पढ़ते हुए बॉन्डिंग वाले चैप्टर में पढ़ा था कि ये पाई बॉन्ड एक एलिमेंट पर आकर के मूव कर सकता है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की वजह से ये इसे अपनी तरफ खींच लेता है। तो ऑक्सीजन पर चार्ज आ जाता है नेगेटिव, कार्बन पर चार्ज आ जाता है पॉजिटिव। ये पॉजिटिव चार्ज आने की वजह से इसकी वैलेंसी चार की वज-, चार की जगह तीन रह गई और एक ऑर्बिटल खाली हो गया। तो कुछ एग्जाम्पल हमारे पास ऐसे भी निकल जाते हैं जिनमें लगता है देखने में कि वैकेंट ऑर्बिटल नहीं है, लेकिन जब हम उसको एग्जामिन करते हैं प्रॉपरली तो एग्जामिन करने के बाद वैकेंट ऑर्बिटल उसमें निकल जाते हैं। जैसे carbon dioxide, sulphur dioxide, multiple bond लेकिन उसमें होने चाहिए। जब multiple bond, polar multiple bond मिल जाते हैं जैसे सी ओ टू, एस ओ टू वगैरह में, तब ये वाली कंडीशन फॉलो होती है। तो ये एग्जाम्पल्स मैं बता रहा हूं आपको कि जो जो लुईस एसिड की तरह से एक्ट कर सकते हैं वो तो ये हो गए सारे एग्जाम्पल। ये जितने भी सामने एग्जाम्पल्स लिखे हैं ये सब लुईस एसिड वाले एग्जाम्पल हैं। एक बार इसको दोबारा से ध्यान से देख लो। बी एफ फोर क्वेश्चन है ये सीधे लुईस एसिड आपसे पूछे जाएंगे और क्वेश्चन पूछा जाएगा ये चार जो मैंने मार्क किए हैं, why these are Lewis acid, क्या आंसर करोगे? These are Lewis acid because they have vacant orbital.
दूसरा वाला बी पार्ट वाला, why these are Lewis acids? These are Lewis acids because they have vacant d orbitals. अब p orbital नहीं है इसमें, d orbital है यहाँ इन एग्जांपल्स में। सी पार्ट में इसका एक्सप्लेनेशन अलग है। Carbon dioxide and sulphur dioxide Lewis acid क्यों हैं? Because carbon double bond oxygen bond टूटकर कार्बन पर पॉजिटिव चार्ज आ जाता है। पॉजिटिव चार्ज आने पर एक वेकेंट ऑर्बिटल अपीयर हो जाएगा जो पहले नहीं था, इसलिए हम बोलते हैं कि ये लुईस एसिड की तरह से एक्ट करते हैं। तीन टाइप के एग्जांपल हैं, टाइप बताए मैंने। और लुईस बेस क्या होंगे? बड़ा सिंपल है लुईस बेस बताना। तो लुईस बेस वो होते हैं जिनके पास लोन पेयर प्रेजेंट होते हैं। दुनिया में कोई भी सब्सटेंस, कोई भी मॉलिक्यूल ऐसा है जिसके पास लोन पेयर है, चाहे वो न्यूट्रल है चाहे वो नेगेटिवली चार्ज है। ये पहले हम एग्जाम्पल न्यूट्रल वाले लिखेंगे जिनके पास लोन पेयर्स, बाद में एग्जाम्पल हम लिखेंगे नेगेटिव वाले। लोन पेयर वाले कौन से एग्जाम्पल्स हो गए हमारे पास? हो गए अमोनिया जैसे, सबसे बढ़िया एग्जाम्पल अमोनिया निकलता है इसमें। वाटर बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है, अल्कोहल एक बड़ा अच्छा एग्जाम्पल है, C H three, C H two, N H two एक अच्छा एग्जाम्पल है, amine, C H three, C H two, O H एक अच्छा एग्जाम्पल है, लोन पेयर्स हो गई है। इन सबको बोलेंगे हम कि ये एमीन्स, अल्कोहल, वाटर, अमोनिया या और भी बहुत सारे, ये लुईस बेस हैं। ये न्यूट्रल हैं, कोई चार्ज नहीं है ना इन पर। दूसरे टाइप के एग्जाम्पल्स हो गए हमारे पास जो नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज हो। नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज कौन सी? कोई भी दुनिया की नेगेटिवली चार्ज स्पीशीज, जैसे Cl नेगेटिव, OH नेगेटिव, इसको तो वैसे भी बेस कहते हो लेकिन नेगेटिव की वजह से बोल रहे हैं अभी हम। R negative, CH3 negative, NH2 negative. Negative होगा तो लोन पेयर जरूर होगा, ये बात ध्यान रखना बच्चों। अगर नेगेटिव होगा तो लोन पेयर जरूर होगा। पॉजिटिव का मतलब नहीं है कि वेकेंट ऑर्बिटल है या नहीं है, पॉजिटिव के साथ कुछ रिलेट नहीं करना, लेकिन नेगेटिव के साथ लोन पेयर जरूर रिलेट कर दो। यहाँ नेगेटिव है तो वही लोन पेयर हम यहाँ बोल रहे हैं, जिनके पास लोन पेयर होते हैं तो वो लुईस बेस बोले जाते हैं। Cl negative, OH negative, CH3, NH2, ये सब के सब लुईस बेस की तरह से ऐड कर। दो टाइप के एग्जाम्पल बस निकलते हैं हमारे पास, तीसरे टाइप का कोई एग्जाम्पल यहाँ पर नहीं है। अब जो आती है इस चैप्टर की एक अच्छी खासी इंपॉर्टेंट बात आती है, उससे भी ज्यादा इंपॉर्टेंट उसके बाद आएगी। हमने ये तो बता दिया ठीक है कि ये एसिड है ये बेस है, ये बात तो हमने डिस्कस कर ली, लेकिन अब हम ये कैसे बताएंगे कि ये मॉलिक्यूल स्ट्रॉन्गर एसिड है या वीकर एसिड है। ये बात मॉलिक्यूल को देख करके बताना आसान काम नहीं है। या तो मैं आपको बता दूं कि HCl में एंड HBr में, जैसे मैंने पिछली क्लास में एक क्वेश्चन दिया था, आपको बता दिया था कि HBr स्ट्रॉन्गर एसिड होता है, तो आप इसका कॉन्जुगेट बेस बताओ कि वीक कौन सा होगा। तो जो जितना ज्यादा स्ट्रॉन्गर एसिड उसका कॉन्जुगेट बेस उतना ही, ये तो बात ठीक है। लेकिन अगर मैं दो मॉलिक्यूल लिख देता हूं और आपसे फिर पूछता हूं कि आप बताओ कौन सा स्ट्रॉन्गर एसिड है, ये थोड़ा सा मुश्किल है, एकदम से नहीं बताया, यानी कोई ऐसा नहीं है कि स्विच ऑन ऑफ किया एकदम से बता दोगे। बहुत सारी चीजें आपको इसके लिए सीखनी होंगी। उन बहुत सारी चीजों में से सिस्टमेटिकली अप्लाई करके हम ज्यादातर मॉलिक्यूल्स का बता सकते, फिर भी हंड्रेड परसेंट का नहीं बता पाएंगे। ऐसा नहीं है कि बस जो मॉलिक्यूल रखा कोई किसी मशीन में डाला दूसरी तरफ से आंसर निकल गया, ऐसा नहीं होगा। थ्योरेटिकली बताने के लिए थोड़ा सा हमें जोर लगाना पड़ता है। तो अगर हमें रिलेटिव acid base strength बतानी है तो हम कैटेगराइज करेंगे इन एसिड्स को या बेस को। Relative strength of acid and base, भाई एक की पता चल जाए दूसरे की तो खुद पता चल जाएगी। अगर एसिड स्ट्रॉन्ग है तो कॉन्जुगेट बेस, कॉन्जुगेट बेस वीक होगा। और एसिड अगर मैं बताना चाहता हूं कि ये एसिड वीक है या स्ट्रॉन्ग है तो मुझे उसके कॉन्जुगेट एसिड को ही देखना पड़ेगा, यही एक तरीका है। तो हम इन एसिड्स को पहले कुछ ग्रुप्स में कैटेगराइज करते हैं, फिर एक एक ग्रुप की एसिड स्ट्रेंथ का तरीका ढूंढ लेते हैं। काफी हद तक आप एसिड्स, यानी जो प्रॉब्लम्स आपको एनसीईआरटी लेवल पर गिवन है या जो छोटी मोटी हल्की आसान प्रॉब्लम कंपटीशन में आती है, वो करने में आप कैपेबल हो जाओगे। Relative strength of acid and base mains level तक की आप प्रॉब्लम कर पाओगे आसानी से ये करने के बाद। लेकिन पहले हम इनको कैटेगराइज करते हैं। पहले हम उन एसिड्स की बात करते हैं जो इनऑर्गेनिक एसिड्स हैं, यानी जिनमें carbon as a carbon chain present नहीं है। ऑर्गेनिक एसिड्स तो अलग होते हैं, जैसे एसिटिक एसिड, प्रोपेनोइक एसिड जिसमें कार्बन होते हैं, हम उनकी बात फिलहाल नहीं कर रहे हैं। इनऑर्गेनिक एसिड भी बहुत सारे होते हैं, जैसे nitric acid, sulphuric acid, HCl, HBr। तो अब हम अगर इन इनऑर्गेनिक एसिड्स को कैटेगराइज करते हैं तो दो टाइप में कैटेगराइज करते हैं हम। पहले एक वो जिनमें ऑक्सीजन नहीं होता, ऐसे एसिड जैसे HCl, HBr।
जैसे NH3, जैसे HI, जैसे PH3, जैसे H2S। अगर मैं इन्हें एसिड कह रहा हूं, H तो है ही ना, H हटा तो सकते ही हैं, मुश्किल से हटेगा या आसानी से हटेगा वही तो जानना है स्ट्रेंथ बताने के लिए। आसानी से हटेगा तो हम स्ट्रॉन्ग एसिड बता देंगे, मुश्किल से हटेगा तो हम वीक एसिड बता देंगे। तो अगर मैं इनऑर्गेनिक एसिड की acid strength जानने की कोशिश करता हूं तो पहले मैं इनको आसान करने के लिए दो पार्ट में कैटेगराइज करूंगा। एक वो जिनमें ऑक्सीजन है ही नहीं, दूसरे वो जिनमें ऑक्सीजन है, जिनको हम ऑक्सो एसिड कहते हैं या ऑक्सी एसिड भी कह सकते हैं। ऑक्सी एसिड एग्जाम्पल देख लो, जैसे H2SO4, जैसे HNO3, जैसे H3PO4 या और भी HClO4, ये सब एसिड भी हैं और इनमें ऑक्सीजन भी है। HClO3, HClO4, HClO, ये सब। ऐसे केस में हम क्या करेंगे, ये बी पार्ट मैं कह रहा हूं और इसको मैं ए पार्ट बोल रहा हूं। तो हम एक एक करके करते हैं। Relative strength of inorganic acid हम पहले उनकी चेक करते हैं जिनमें हाइड्रोजन लगा हुआ है या जो वो सिर्फ हाइड्राइड्स हैं। अब हाइड्राइड को पीरियडिक टेबल के अकॉर्डिंग दो तरफ चला दो बस, आप left to right, up to down. आसान है चीज, अगर समझ गए आप तो एक मिनट में सारी टाइप के हाइड्राइड की acid strength पता चल जाएगी। देखो कोई भी एक ग्रुप ले लो, कोई भी एक पीरियड ले लो, पीरियड नंबर टू ले लो। पीरियड नंबर टू में ये आ गया हमारा कार्बन, नाइट्रोजन, ऑक्सीजन और हेलोजन, फ्लोरीन। इसका हाइड्राइड बनाओ CH4, इसका हाइड्राइड बनाओ NH3, ऑक्सीजन का हाइड्राइड बनाओ वाटर, फ्लोरीन का हाइड्राइड बनाओ HF। एक टाइप के तो ये हो गए जो लेफ्ट टू राइट मूव करने पर हाइड्राइड हम चेक करते हैं। दूसरे टाइप के वो हो गए जो अप टू डाउन मूव करने पर हाइड्राइड होते हैं, जैसे HF लिख दिया। अब मैं यहीं पर चल जाता हूं, HF, HCl, HBr, HI।
इसमें मैं अगर आऊंगा तो H two O, H two S, H two S E। इसमें अगर मैं आऊंगा नाइट्रोजन के नीचे phosphorus, N H three, P H three, phosphorus के नीचे arsenic, A S H three and so on. Arsenic antimony होता है S B H three, bismuth होता है B I H three, methane S I H three, H four sorry, carbon silicon germanium G E H four and so on. S N आ जाएगा S N H four, lead आ जाएगा P B H four. ये हम दो ट्रेंड देख रहे हैं, एक लेफ्ट टू राइट मूव करने पर, एक अप टू डाउन मूव करने पर। जब भी हम ये ट्रेंड चेक करेंगे तो एक बात आपको सिंपल सी क्या याद रखनी है, वो बात मैं आपको बता रहा हूं। बस क्या बात याद रखनी है आपको कि लेफ्ट टू राइट मूव करने पर एसिड स्ट्रेंथ बढ़ती चली जाएगी। मैं बहुत ज्यादा कॉन्जुगेट बेस वगैरह की डिटेल में नहीं जा रहा हूं, बस simple left to right move करने पर एसिड स्ट्रेंथ डिपेंड करती है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी पर। जैसे जैसे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती चली जाएगी ऐसे ऐसे एसिड स्ट्रेंथ बढ़ती चली जाएगी, कॉन्जुगेट बेस वीक होता चला जाएगा। लेकिन अप टू डाउन मूव करने पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो कम हो रही है, लेकिन अप टू डाउन मूव करने पर ये डिसाइड हम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से करते ही नहीं, साइज से करते हैं। मैं शॉर्ट में बता रहा हूं, डिटेल में जाए बिना। तो अप टू डाउन मूव करने पर क्योंकि फ्लोरीन का साइज छोटा है, क्लोरीन का साइज थोड़ा बड़ा है, ब्रोमीन का साइज और बड़ा है, आयोडीन का साइज तो और ज्यादा बड़ा हो जाता है, इसलिए ये नेगेटिव चार्ज जो H हटने के बाद आएगा उसकी स्टेबिलिटी काफी ज्यादा हो जाएगी। स्टेबिलिटी ज्यादा होने से बेस वीक हो जाएगा, बेस वीक होगा तो कॉन्जुगेट एसिड स्ट्रॉन्गर एसिड हो जाएगा। आपको जो बात याद रखनी है कि acid strength up to down move करने पर भी इंक्रीज होगी, इसके बावजूद भी कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम हो रही है ऊपर से नीचे जाने पर। डिटेल से मैंने क्यों बताया, मैं एकदम से बोल देता कि एसिड स्ट्रेंथ चाहे लेफ्ट टू राइट जाओ चाहे अप टू डाउन जाओ बढ़ जाती है, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम्पल आपको मिलते हैं उसमें कंफ्यूजन लगता है, आप बस उसमें एक चीज समझ ले, याद कर लेते हो, कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी देखनी है हमें, बिल्कुल देखनी है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, लेकिन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सिर्फ लेफ्ट टू राइट मूव करने पर देखनी है। अप टू डाउन अगर मूव करने में कोई प्रॉब्लम मिल रही है हमें, तब हमें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ना देखकर साइज ऑफ एटम देखना है जिस पर H लगा हुआ है। जितना बड़ा साइज होगा एटम का जिस पर H लगा है वो उतना ही स्ट्रॉन्गर एसिड होगा। HI सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड है, तो मैं अगर ऑर्डर यहां पर लिखता हूं तो HI सबसे स्ट्रॉन्ग एसिड आएगा, ये वाला ऊपर से नीचे वाला ऑर्डर लिख रहा हूं मैं। HBr उससे वीकर एसिड, उससे वीकर एसिड HCl, उससे भी वीकर एसिड आ जाएगा HF। यही ऑर्डर यहां, सबसे वीकर H2O, H2O से स्ट्रॉन्गर H2S, H2S से स्ट्रॉन्गर H2SE। यही ऑर्डर अमोनिया सबसे वीकर, NH3 सबसे वीकर, उससे स्ट्रॉन्गर PH3, acid की बात हो रही है, उससे भी स्ट्रॉन्गर AsH3। ये तो बात हुई अप टू डाउन मूव करने पर, लेकिन अगर ये क्वेश्चन आपको कहा जाए लेफ्ट टू राइट मूव करने पर क्या कंडीशन रहती है, लेफ्ट टू राइट मूव करने पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जैसे जैसे बढ़ती चली जाएगी, हाइड्राइड्स की हाइड्राइड्स की acid strength बढ़ती चली जाएगी। हाइड्राइड की acid strength बताओ कैसे होगी? जब हम कार्बन को चेक करेंगे तो कार्बन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो कम है भाई, उससे ज्यादा नाइट्रोजन की है, उससे ज्यादा ऑक्सीजन की है, उससे ज्यादा फ्लोरीन की है, तो CH4 वीकर एसिड होगा, उससे ज्यादा एसिडिक होगा अमोनिया, उससे ज्यादा एसिडिक होगा वाटर, उससे ज्यादा एसिडिक होगा HF। ये किसी भी पीरियड में, तो पीरियड नंबर टू की बात की है मैंने, पीरियड नंबर थ्री में भी यही ऑर्डर रहना चाहिए। SiH4 वीकर एसिड आएगा, उससे स्ट्रॉन्गर एसिड आएगा PH3, उससे स्ट्रॉन्गर एसिड आएगा H2S, उससे स्ट्रॉन्गर एसिड आएगा HCl। ये ऑर्डर यहीं के यहीं मैंने निकाल दिया। फोर्थ पीरियड की अगर मैं बात करता हूं, GeH4 वीकर एसिड है, उससे स्ट्रॉन्गर AsH3, उससे स्ट्रॉन्गर H2SE, उससे स्ट्रॉन्गर HBr। ये ऑर्डर एक मिल गया हमें यहाँ पर। अप टू डाउन मूव करने पर हम कर चुके, बढ़ेगा, यहां भी बढ़ेगा, यहां भी बढ़ेगा, यहां भी इस केस में भी बढ़ेगा, लेफ्ट टू राइट मूव करने पर बढ़ेगा। लेफ्ट टू राइट मूव करने पर रीजन इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, ये रीजन लेकिन अप टू डाउन मूव करने पर नहीं चलता। कारण है, कोई फुर्सत होगी तो बिल्कुल डिटेल से करूंगा डिस्कस।
अप टू डाउन मूव करने पर साइज के अकॉर्डिंग हम डिसाइड करते हैं। तो ये दो ऑर्डर मैंने आपको बताए, इससे आप पीरियोडिक टेबल के उन मॉलिक्यूल्स को जिनमें ऑक्सी एसिड नहीं होते, इसको मत मान लेना कि ऑक्सीजन तो है, अभी मैं जैसे बोल रहा हूं ऑक्सीजन नहीं होना चाहिए, ऑक्सो एसिड नहीं है, ये तो खुद ऑक्सीजन पर ही हाइड्रोजन लगा हुआ है। मैं H two S O four जैसों की बात कर रहा हूं, ऑक्सीजन सल्फर का है ये, लेकिन इसमें ऑक्सीजन भी प्रेजेंट है, फिर हाइड्रोजन है। ऑक्सीजन तब जब तीन एलिमेंट हो, ये तो है ही ऑक्सीजन का हाइड्राइड। तो बस एक अकेला एग्जाम्पल वाटर आएगा ऑक्सीजन वाला, और कोई ऑक्सीजन वाला इनमें एग्जाम्पल नहीं आएगा। तो ऑक्सो एसिड के अलावा कोई भी एसिड हाइड्राइड अगर है तो इस ऑर्डर पर हम निकाल सकते हैं। बहुत आसान है याद रखना, लेफ्ट टू राइट मूव करने पर एसिड स्ट्रेंथ बढ़ रही है, अप टू डाउन मूव करने पर एसिड स्ट्रेंथ बढ़ रही है, बढ़ना ही बढ़ना है बस। तो ये ऑर्डर हम लिख सकते हैं। तो ये पूरी बात जो मैंने बताई, आई होप कि आपको अच्छी तरह से समझ आ गई होगी। तो बस आप इन ऑर्डर को देख लो, यही जो बात मैंने बताई है वही एग्जाम्पल ये दोबारा यहाँ पर लिखे हुए हैं, कोई और अलग से कुछ नहीं है। ये ये देखो फ्लोरीन मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव, ये कौन से पीरियड की बात है? पीरियड नंबर टू की बात है। पीरियड टू का मेंबर कार्बन है, नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन है, फ्लोरीन है। लेफ्ट टू राइट मूव करने पर एसिड स्ट्रेंथ बढ़ती चली जा रही है। पीरियड नंबर थ्री का मेंबर है सिलिकॉन, फास्फोरस, सल्फर, क्लोरीन, बढ़ती चली जा रही है पीरियड नंबर थ्री पर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, तो एसिड स्ट्रेंथ बढ़ रही है। अब लेकिन यहाँ ये फ्लोरीन पीरियड नंबर टू का मेंबर, क्लोरीन थ्री का मेंबर, यानी ये ग्रुप के मेंबर हैं। यहां पर हम बोलेंगे कि ये ग्रुप के मेंबर हैं, यहां पर हम बोल रहे हैं कि ये फिर एक ही पीरियड के मेंबर हैं, पीरियड नंबर थ्री। यहाँ ग्रुप नंबर सेवनटीन के मेंबर हैं, ये ग्रुप नंबर सिक्सटीन के मेंबर हैं, पी ब्लॉक के मेंबर हैं, ग्रुप नंबर सिक्सटीन के मेंबर हैं। साइज बढ़ता चला जाएगा, एसिड स्ट्रेंथ बढ़ती चली जाएगी। ये ऑर्डर आपको दिमाग में रखते हुए करना है। तो एक तो ये हाइड्राइड की बात मैंने आपको बता दी। दूसरे नंबर पर हम आते हैं जिन्हें बोलते हैं हम ऑक्सी एसिड्स। ऑक्सी एसिड वो जिनमें ऑक्सीजन प्रेजेंट होते हैं, इनको हम अलग तरह से डिसाइड करते हैं। यहां हमें मदद लेनी पड़ती है ऑक्सीडेशन नंबर की। अगर हम electronegativity and oxidation number check करें तब उस बेस पर हम डिसाइड कर पाएंगे कि एसिड स्ट्रेंथ किसकी ज्यादा है किसकी कम है। दो टाइप के ऑक्सी एसिड्स मिल पाएंगे आपको। कुछ लिखता हूं मैं एग्जांपल्स तो आपको बात क्लियर होगी। जैसे आपको बोला गया HOCl, आपको बोला गया HOBr, जैसे आपको बोला गया HOI, ये ऑक्सो एसिड है। पहला काम, सबसे पहला काम ये करो कि जो एलिमेंट्स हमें गिवन हैं उन एलिमेंट्स की ऑक्सीडेशन नंबर लिख लो। ये एलिमेंट क्लोरीन है यहाँ पर, ये ब्रोमीन है, वेरी जो कर रहे हैं ना, यहाँ पर ऑक्सीडेशन नंबर है इसका प्लस वन, क्लोरीन का निकालना पड़ेगा, जब निकालोगे तो आएगा, मैं ऑक्सीडेशन नंबर पर नहीं जा रहा हूँ। बी आर का प्लस वन है, आयोडीन का प्लस वन है, भाई ऑक्सीजन का माइनस टू होता है, हाइड्रोजन का प्लस वन हो गया तो क्लोरीन का प्लस वन ही आएगा ना। तो जब ऑक्सीडेशन नंबर सेम हो ऑक्सो एसिड के, तब की बात हो रही है। ऑक्सो एसिड में A part, when oxidation number of acids, oxo acids are same, तब हमें किस बेस पर डिसाइड करना है? तब acid strength डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होती है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के। जैसे जैसे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती चली जा रही है, ये लेकिन कंडीशनल है, ध्यान रहे, हमेशा नहीं, कंडीशनल है बात। क्या कंडीशन है? जब ऑक्सीडेशन नंबर सेम होगा तब, जैसे जैसे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती चली जाएगी ऐसे ऐसे acid strength बढ़ती चली जाएगी। क्या बात बताई मैंने ऑक्सी एसिड के लिए? जो ऑक्सी एसिड दिए गए हैं उनकी सबकी ऑक्सीडेशन नंबर लिख लो आप। आपने देखा कि ऑक्सीडेशन नंबर सेम आ गई सबकी, अब एप्लीकेबल है ये। अब ये बात जो मैं लिख रहा हूं हमेशा की नहीं है, ये तब एप्लीकेबल है जब ऑक्सीडेशन नंबर सेम होगा सबका। तो acid strength इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के प्रोपोर्शनल है, क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज्यादा है, Br की उससे कम है, आयोडीन की सबसे कम है। तो ये ऑर्डर जो आ जाएगा, HOCl सबसे ज्यादा एसिडिक होता है, HOBr उससे कम होता है, HOI उससे कम होता है। क्वेश्चन मिलेंगे आपको एनसीईआरटी में बाद में मिलते हैं, ऐसे क्वेश्चन करने के लिए आते हैं, कौन एसिड स्ट्रॉन्ग है, और लाइन लग के कंपटीशन में आते हैं ये क्वेश्चन। मेंस में ये क्वेश्चन लाइन लग के आने का मतलब एक क्वेश्चन acid strength का आ गया, दूसरा फिर घुमा फिरा के acid strength का ही दे दिया। लाइन लग के आने का मतलब ये है। एसिड स्ट्रॉन्ग हम किसे कहते हैं? जो सॉल्यूशन में ज्यादा H पॉजिटिव देता है। HOCl ज्यादा H देगा, HOBr कम H देगा।
HOI सबसे कम देगा इन तीनों में। एक रफ सा तरीका निकाल रहे हैं अभी, एकदम से पहले दिन से ही थोड़ी सारी सारी बात पता चल जाएगी। निकालने को हमारे पास और भी तरीके हैं acid strength निकालने के, लेकिन अभी हमने छोटे छोटे तरीके जानने के लिए ऑक्सी एसिड के ये तरीका ढूंढा कि अगर ऑक्सीडेशन नंबर सेम है तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ते जाने के साथ acid strength बढ़ती चली जाएगी। लेकिन अगर ऑक्सीडेशन नंबर ही डिफरेंट है एंड एलिमेंट सेम है, अब कुछ एग्जांपल मैं लिख रहा हूं, HOCl, HClO2, HClO3, HClO4। अब जो एलिमेंट यहां पर हमें गिवन है वो तो सब जगह एक ही है। ये क्लोरीन है, ये भी क्लोरीन है, ये भी क्लोरीन है, ये भी क्लोरीन है। तो यहां कंडीशन ऊपर वाली तो लगेगी नहीं, आसान सी बात है। If element is same but oxidation number is different, then acid strength is directly proportional to oxidation number. हमेशा नहीं, जब एलिमेंट सेम होगा ये तब की बात हो रही है, कंडीशनल है ये, ऑक्सीडेशन नंबर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल तब है जब एलिमेंट सेम है। सेम एलिमेंट अगर होंगे तब हमें ये कंडीशन अप्लाई करनी होगी। सेम एलिमेंट मतलब acid strength ज्यादा तो ऑक्सीडेशन नंबर भी ज्यादा रही होगी। लेकिन हम चेक कैसे करेंगे, पहले ऑक्सीडेशन नंबर चेक करेंगे। अब इन तीन चार केसेस में आप कंपेयर कर लो acid strength, oxidation number हमें देखनी पड़ेगी। ऑक्सीडेशन नंबर सबसे पहले आ जाएगी, इसकी तो प्लस वन है, निकालो minus two multiplied by two plus four plus one कितनी आ गई, प्लस थ्री। भाई ये तो माइनस फोर हो गई ना टोटल, ये हो गई हमारे पास प्लस वन, तो मुझे प्लस थ्री रखनी पड़ेगी क्लोरीन की, तभी जाकर के तो ये बैलेंस हो पाएगी। ये प्लस फाइव आ जाएगी, इसकी निकालो ऑक्सीडेशन नंबर प्लस सेवन आ जाएगी। बढ़ रही है ऑक्सीडेशन नंबर, भाई ऑक्सीजन बढ़ेंगे तो ऑक्सीडेशन नंबर तो बढ़ेगा ही, एक हाइड्रोजन की वजह से कम कर रहे हैं बस हम, चार ऑक्सीजन है, minus two multiplied by four minus eight, एक हाइड्रोजन की वजह से कम हो गई तो प्लस सेवन हो गया।
यहां जो ऑर्डर है ऑक्सीडेशन नंबर के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है। HClO सबसे कम, उससे ज्यादा HClO2, उससे ज्यादा HClO3, उससे ज्यादा HClO4। ये बड़ी इंपॉर्टेंट प्रॉब्लम्स हैं आपके करने के लिए। ज्यादा आयोनाइजेशन कहां होगा? सबसे ज्यादा आयोनाइजेशन इन चार में HClO4 में होगा। ज्यादा H पॉजिटिव कौन प्रोवाइड करेगा? ज्यादा H पॉजिटिव HClO प्रोवाइड करेगा। ज्यादा डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन किसकी होगी? ज्यादा डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन HClO4 की होगी। EQUILIBRIUM फॉरवर्ड डायरेक्शन में ज्यादा कहां शिफ्ट होगा? कौन सा EQUILIBRIUM? ये वाला EQUILIBRIUM जो मैं लिख रहा हूं, HClO4 H positive plus ClO4 negative. अब जब ये ज्यादा एसिडिक है तो ज्यादा H पॉजिटिव बनेगा कंपैरेटिवली किसी और के कम, किसके कंपैरिजन में? HClO के कंपैरिजन में। H positive plus ClO negative. एक ये रिएक्शन मेरे पास है, एक रिएक्शन मेरे पास ये है। हम कह रहे हैं, हमने अपने तरीकों से किसी तरीके से निकाला कि ये ज्यादा एसिडिक है। ज्यादा एसिडिक मतलब H पॉजिटिव ज्यादा, ज्यादा H पॉजिटिव मतलब ये इसके कंपैरिजन में EQUILIBRIUM फॉरवर्ड ज्यादा है, ज्यादा H पॉजिटिव तो तभी बनेगा। ये वीकर एसिड बता दिया इसके कंपैरिजन, कभी भी बोलना है वीकर एसिड तो कंपैरेटिवली बोलना है, अकेले एसिड स्ट्रॉन्ग वीक तो अधूरी सी बात है। अब मैं बोल दूं मेरे नंबर ज्यादा आए तो ज्यादा भाई किसके कंपैरिजन में ज्यादा है, ये बढ़िया बात तो तभी होगी ना कि उससे ज्यादा आए मेरे नंबर, और ज्यादा आए तो मेरे नंबर मान लो 100 में से 20 आए और वो मन में मैंने छुपा ली सारी बात और बोल दिया ज्यादा आए, मेरा जो दोस्त है उसके 18 थे मेरे 20 आ गए, बस ज्यादा। तो ये वाली बात नहीं, कंपैरेटिवली acid strength हमेशा कंपैरेटिवली देखी जाती है। अगर मैं बोलता हूँ कोई स्ट्रॉन्ग एसिड है तो किसी के कंपैरिजन में हो सकता है वो स्ट्रॉन्ग एसिड कभी किसी के सामने आकर के वीक पड़ जाए, कोई एसिड ऐसा भी हो कि उससे भी स्ट्रॉन्गर हो, तब मैं बोलूंगा इस एसिड के कंपैरिजन में ये वीकर एसिड है। तो ये जो कंसेप्ट हम कंपेयर कर रहे हैं एक को दूसरे के साथ कर रहे हैं, तो ये जो मैं बोल रहा हूं कि अगर स्ट्रॉन्ग, ये अपने आप में बड़ा स्ट्रॉन्ग एसिड होता है HClO, लेकिन जब ये HClO4 के साथ आता है सामने तो ये वीकर एसिड कहलाएगा, ये स्ट्रॉन्गर कंपैरेटिवली। मैं डिग्री जो बोल रहा हूँ, ई आर बोल रहा हूँ ना, स्ट्रॉन्गेस्ट नहीं बोल रहा हूँ। डिग्रीज पढ़ी होंगी आपने, सुपरलेटिव डिग्री, कंपैरेटिव डिग्री, मैं कंपैरेटिव डिग्री बोल रहा हूँ। In comparison of HClO, HClO4 is more acidic, that means ज्यादा H पॉजिटिव देगा, ज्यादा H पॉजिटिव देगा मतलब EQUILIBRIUM यहाँ फॉरवर्ड ज्यादा शिफ्ट होगा, यहाँ कम फॉरवर्ड शिफ्ट होगा। ये मीनिंग है मेरी बात को यहाँ तक समझनी चाहिए। तो हम, मैं कह सकता हूँ ना यहाँ के डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन अल्फा यहाँ ज्यादा होगा, ज्यादा आयोनाइजेशन, अभी हमने अल्फा पढ़ा था या आज और भी डिस्कस करूंगा मैं। अल्फा मतलब डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन, 100 मॉलिक्यूल लिए 100 में से कितने आयोनाइज हुए, अगर 100 में से 10 यहाँ आयोनाइज हो रहे हैं तो 10 से ज्यादा ज्यादा होंगे, यहाँ हो सकता है 20 हो रहे हो, 30 हो रहे हो, 40 हो रहे हो, मैग्नीट्यूड नहीं पता हमें, कंपैरिजन सिर्फ क्वालिटेटिव कंपैरिजन पता है, क्वांटिटेटिव कंपैरिजन हम इन मेथड से नहीं कर सकते। उसके लिए हमें प्रैक्टिकल की जरूरत पड़ती है कि H पॉजिटिव का कॉन्सेंट्रेशन कितना आया EQUILIBRIUM पर, तब हम बता पाएंगे कि ये एसिड कितना होगा। उसके लिए हम निकालेंगे इसी चैप्टर में, आखिरी में पहुंचेंगे, पीएच वगैरह जब चेक करेंगे तो हमें बात पता चल जाएगी। दो बातें मैंने बताई, दो बातें अच्छी तरह से आपको सोच करके करनी पड़ेंगी। एक बात मैंने बताई कि जब कोई ऑक्सी एसिड ऐसा होता है जिसमें एलिमेंट डिफरेंट हो, ऑक्सीडेशन नंबर सेम हो, तब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जितनी ज्यादा उतना ज्यादा एसिड। एक बात। दूसरी बात मैंने बताई, जब एलिमेंट डिफरेंट हो, एलिमेंट सॉरी सेम हो, ऑक्सीडेशन नंबर डिफरेंट हो, तब जितनी ज्यादा ऑक्सीडेशन नंबर उतना ही ज्यादा acid strength. इस बेस पे अब मैं आपको जितने पॉसिबल एग्जाम्पल हैं, अच्छे एग्जाम्पल्स, वो सारे करा रहा हूं। अब यहां देखो फर्स्ट केस, ये हमने अभी किया एग्जाम्पल, ये प्लस वन है, ये प्लस वन है, ये प्लस वन ऑक्सीडेशन नंबर मैं लिख रहा हूं, ऑक्सीडेशन नंबर सेम, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेस पर हम करेंगे इसको प्रॉब्लम को सॉल्व। यहाँ ऑक्सीडेशन नंबर सेम प्लस सेवन है, इसकी भी प्लस सेवन है, इसकी भी प्लस सेवन है, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी किसकी ज्यादा है? क्लोरीन की सबसे ज्यादा है। क्लोरीन की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज्यादा होगी, तब हम डिसाइड करेंगे कि सबसे ज्यादा एसिडिक ये होगा HClO4।
In oxo acids of same element acidic behaviour increases with increase in oxidation number. Element same है, देखो क्लोरीन है यहाँ, यहाँ भी क्लोरीन है, यहाँ भी क्लोरीन है, यहाँ भी क्लोरीन, लेकिन इनके ऑक्सीडेशन नंबर अलग अलग आ रहे हैं, प्लस सेवन। अब इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तो मैं नहीं बोल सकता कि किसकी ज्यादा है किसकी कम है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी तब चेक करनी है जब ऑक्सीडेशन नंबर सेम रहेगा। जैसे जैसे ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ रहा है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी चाहे कुछ भी हो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सेम ही रखेंगे, एलिमेंट सेम है क्योंकि, तो ऑक्सीडेशन नंबर बढ़ने के साथ acid strength बढ़ती चली जाएगी। और एग्जाम्पल देखो, ये सल्फर है, ये भी सल्फर है, एलिमेंट सेम है, ऑक्सीडेशन नंबर ये चेक करोगे तो प्लस सिक्स आएगा यहाँ, यहाँ प्लस फोर आएगा, तो ज्यादा वाले का प्लस सिक्स वाले की acid strength ज्यादा, ये प्लस फोर वाले की कम। नाइट्रोजन है, सेम एलिमेंट है, ऑक्सीडेशन नंबर नाइट्रोजन का इस केस में निकालना पड़ेगा आपको प्लस फाइव, यहां इस केस में ऑक्सीडेशन नंबर प्लस थ्री, कम ऑक्सीडेशन नंबर कम एसिडिक बिहेवियर, सीधी सी बात हो गई। और चेक करते हैं, एग्जाम्पल बहुत हैं इसके, बड़े बढ़िया बढ़िया एग्जाम्पल मिलते हैं। Strength of oxy acid increase from left to right across a period. जब हम लेफ्ट टू राइट मूव करते हैं तो acid strength क्या होती चली जाती है, सी पार्ट है वो दो बातें तो मैंने अभी जो आपको बता दी वो तो हो गई हमारी। जब हम एक और अलग पार्ट देखते हैं, इसमें सिलिकॉन है, फॉस्फोरस है, सल्फर है। अब क्या केस है, यहां ना तो एलिमेंट सेम है और ना ही ऑक्सीडेशन नंबर सेम, दोनों अलग अलग आ रही हैं। ऑक्सीडेशन नंबर का भी फर्क है और एलिमेंट का भी फर्क है। तो ऐसे केस में क्या करना है हमें, ऐसे केस में हमें एलिमेंट जैसे जैसे इलेक्ट्रोनेगेटिव होता जा रहा है acid strength बढ़ाते चले जाना हो। अलग टाइप का एग्जाम्पल है ये। उन दो केसेस से वो तो सीधे सीधे केस थे बस। और अगर हम अप टू डाउन मूव करने पर भी देखते हैं, बहुत सारे एलिमेंट ऐसे होते हैं जैसे ये नाइट्रोजन है, HPO3 है, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेस पर हमने जस्ट डिसाइड किया इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा तो acid strength ज्यादा। ऑक्सीडेशन नंबर यहाँ चेक करना पड़ेगा, ऑक्सीडेशन नंबर दोनों के सेम आ रहे हैं, ये तो पहले वाले से रिजेंबल कर जाएगा, प्लस फाइव है, यहाँ प्लस फाइव है, सेम ऑक्सीडेशन नंबर है, तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी देख लो आप। अप टू डाउन मूव करने पर, जैसे क्लोरीन वाले केस की हमने, तो बिल्कुल वैसा ही एग्जांपल है। सेम ये फॉस्फोरस आर्सेनिक वाला हो गया, एच थ्री पी ओ फोर, दोनों के ऑक्सीडेशन नंबर सेम है, तो क्योंकि फॉस्फोरस ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, ये एग्जाम्पल हम कर चुके हैं अभी थोड़ी देर पहले किया। इनके अलावा भी कुछ एक बहुत इंपॉर्टेंट एक एग्जाम्पल है, इनके अलावा भी कुछ एग्जाम्पल होते हैं जो कार्बन पर अगर एच लगा होता है, यानी ऑर्गेनिक जो एसिड्स होते हैं, उनको भी हम कंपेयर कर सकते हैं। कार्बन का जो एच है उसको डिसाइड करने के लिए भी, ये तो अभी तक मैंने एक एग्जांपल ये बताया, जो अभी तक हम पढ़ते आ रहे हैं वो क्या पढ़ते आ रहे हैं, इनऑर्गेनिक एसिड का पढ़ते आ रहे हैं ना। देखो मेन हेडिंग देखो, relative strength of inorganic acids, inorganic acid की बात कर रहा था मैं अभी तक, कार्बन नहीं आया अभी यहाँ। अब हम दूसरा जो कैटेगराइजेशन करते हैं, टाइप करते हैं, वो होगा ऑर्गेनिक एसिड का। दो टाइप के ऑर्गेनिक एसिड हम सोच सकते हैं, एक तो सिंपल जैसे एसिटिक एसिड है, प्रोपेनोइक एसिड है, जिनमें कार्बन मॉलिक्यूल कहीं ना कहीं से प्रेजेंट है। तो हमें यहाँ मदद लेनी होती है रेजोनेंस की। एक फिनोमिनन आपने जो बॉन्डिंग में पढ़ा है वो थोड़ा सा अप्लाई करना पड़ेगा। जैसे कार्बोनेट के रेजोनेंस में याद दिलाता हूं, इसके पढ़े थे हमने, ऑक्सीजन नेगेटिव, मैं कैसे लिख सकता हूं इसको, मैं एक इसका रेजोनेंस स्ट्रक्चर ऐसे लिख सकता हूं, double bond oxygen, oxygen negative and oxygen negative, ये रेजोनेटिंग स्ट्रक्चर है। तो जिन एसिड के कॉन्जुगेट बेस रेजोनेंस स्टेबल होते हैं वो एसिड स्ट्रॉन्गर एसिड काउंट होते हैं। जिन एसिड के कॉन्जुगेट बेस स्टेबल होते हैं रेजोनेंस से, वो एसिड स्ट्रॉन्गर एसिड काउंट होते हैं। कैसे? कोई एसिड है, उस एसिड से हमने क्या किया, एच हटा दिया, तो क्या बनेगा, कॉन्जुगेट बेस बनेगा। तो जो बात मैं आपको बताना चाह रहा हूं वो ये बताना चाह रहा हूं, if conjugate base is stable by resonance, या आप लिख लो is conjugate base is showing resonance. If conjugate base is stable by resonance then acid is stronger acid. इससे रिलेटेड है, अगर ये स्टेबल है रेजोनेंस से then acid is stronger acid. ये बात आपको नोट करनी चाहिए, ये बड़ी इंपॉर्टेंट बात है। इसकी डिटेल हम जब ऑर्गेनिक करेंगे, ऑर्गेनिक chemistry करेंगे तब करेंगे डिटेल, लेकिन मैंने ये कंसेप्ट एक आपको बता दिया। अगर किसी एसिड का कॉन्जुगेट बेस रेजोनेंस कर रहा है तब वो एसिड स्ट्रॉन्ग एसिड बोला जाएगा। एक टाइप के तो ये होते हैं, इसके अलावा भी बिना रेजोनेंस वाले भी हम कंपेयर कर सकते हैं, वो हाइब्रिडाइजेशन के बेस पर आएंगे, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के बेस पर आएंगे। तो ये हटा रहा हूं मैं इसको, एक ये वाली बात तो मैं बता चुका आपको। अभी हम थोड़ी देर पहले एक पॉइंट पढ़ रहे थे कि अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी बढ़ती है एलिमेंट की तो acid strength बढ़ जाती है। सेम पीरियड के मेंबर अगर इलेक्ट्रोनेगेटिव होते चले जाते हैं, ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव होते चले जाते हैं, तो acid strength बढ़ जाती है। ये बात अभी हमने पढ़ी। अच्छा, एक और आप बात जानते हो कि इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का रिलेशन हाइब्रिडाइजेशन के साथ भी है। एक हाइब्रिडाइजेशन आपने कभी पढ़ा होगा sp, एक हाइब्रिडाइजेशन पढ़ा होगा sp2, एक हाइब्रिडाइजेशन पढ़ा होगा sp3। ये तीन हाइब्रिडाइजेशन आपने पढ़े। इन तीन हाइब्रिडाइजेशन में जो sp hybridised होता है उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी सबसे ज्यादा होती है। बॉन्डिंग पढ़ाते हुए ये ऑर्डर मैंने आपको बताया था। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी sp की सबसे ज्यादा, sp2 की कम, sp3 की सबसे कम। ये बात यहां हमें acid strength डिसाइड करने में काम आने वाली है। कभी आपको बोला जाए कि एक मेरे पास एल्केन है, एल्केन मतलब CH3 CH3, hydrogen है इसमें बिल्कुल, लेकिन हाइब्रिडाइजेशन चेक करो तो हाइब्रिडाइजेशन sp3 है। दूसरा मेरे पास मॉलिक्यूल है CH2 double bond CH2, कार्बन को चेक करो, कार्बन पर हाइब्रिडाइजेशन है sp2, करना पड़ेगा अब ये मैं हाइब्रिडाइजेशन में नहीं अटक सकता ना। यहाँ एक पाई बॉन्ड है, तीन सिग्मा बॉन्ड है, तीन सिग्मा बॉन्ड के अकॉर्डिंग तीन हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल चाहिए, तो एक एस दो पी, sp2 hybridisation हो गया। तीसरा मेरे पास एक मॉलिक्यूल है, ट्रिपल बॉन्ड एल्काइन है। इस एल्काइन को जब आप हाइब्रिडाइजेशन के टर्म्स में चेक करोगे तो sp आएगा। इसका मतलब है जो सबसे ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट निकला वो तो ये वाला निकला, ये इलेक्ट्रोनेगेटिव सबसे ज्यादा, उससे कम इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट जो आया वो ये आ गया, सबसे कम इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट जो आ गया वो ये वाला आ गया। जितनी ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाइड्रोजन उतना ज्यादा एसिडिक, जितनी कम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाइड्रोजन उतना कम एसिडिक। तो अगर इनकी acid strength का ऑर्डर बोला जाए कि acid strength सबसे ज्यादा इन तीनों में किसकी होगी, तो सबसे ज्यादा एसिड होगा एल्काइन, फिर एल्कीन, सबसे कम एसिडिक होगा एल्केन। तो थंब रूल बना लो, एल्केन एल्कीन एल्काइन में एल्काइन ज्यादा एसिडिक है, कारण हमारे पास है क्योंकि एल्काइन का कार्बन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव है, इसका भी कारण है हमारे पास, एल्काइन का कार्बन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव इसलिए है क्योंकि एल्काइन के कार्बन पर हाइब्रिडाइजेशन sp होता है। Sp hybridisation मतलब ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। यहां तक मेरी ख्याल से आपको बात समझ आ गई होगी अच्छी तरह से। तो ये एक बात हमने की जो ये बताती है बात कि acid and base strength को कैसे कंपेयर करते हैं हम, और इसको समझने के लिए मैंने कुछ चीजें बताई। बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो अभी तक जो हमने दूसरा लेक्चर चल रहा है ये ionic equilibrium का, ionic equilibrium में अभी तक अगर कहीं से क्वेश्चन आएगा तो acid base से आएगा, मतलब आपको एसिड दिए होंगे, सिर्फ सीधे आंसर करना होगा which is stronger. जितने पॉसिबल क्वेश्चन होंगे वो सब इसमें आ गए आपके, जो पॉसिबल कंसेप्ट जितने भी एप्लीकेबल हैं यहाँ तक इस चैप्टर के लेवल तक। यूं तो acid base तो बहुत बड़ा टॉपिक है, ऑर्गेनिक में चले जाएं तो ऑर्गेनिक में बहुत ज्यादा डिटेल आती है, लेकिन जितने ionic equilibrium से रिलेटेड acid base वाली प्रॉब्लम है वो सारी मैंने कवर कर दी हैं, बहुत सारे एग्जाम्पल से बताए। अब आपका काम है इनको एग्जाम्पल्स को बड़ी अच्छी तरह से करो।
अब हम इसके बाद डिसोसिएशन एंड डिसोसिएशन कांस्टेंट पर वापस आते हैं, जो हमने केमिकल EQUILIBRIUM में पढ़ा था। एक डिसोसिएशन के पढ़ा था, उसको हम यहाँ IONIc EQUILIBRIUM पर अप्लाई करेंगे। डिसोसिएशन कांस्टेंट के पढ़ा था एक, जिसमें प्रोडक्ट के कॉन्सेंट्रेशन और उनके स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट जो होते थे उसको पावर में हम ऊपर चढ़ा देते थे, नीचे हम लिखते थे डिवाइड करके रिएक्टेंट के कॉन्सेंट्रेशन और स्टोइकियोमेट्रिक कोफिशिएंट पावर में लिख देते थे। के की वैल्यू की मैं बात कर रहा हूं। लेकिन यहाँ IONIc EQUILIBRIUM में कंडीशन एक आ जाती है, और वो कंडीशन किस चीज की आती है? डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन की। ये देखना है पहले तो, हालांकि मैं बता चुका डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन, लेकिन फिर भी अब मैं प्रॉपर डेफिनेशन आपको बताऊंगा कि डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन किसे कहते हैं। जब भी हम किसी आयनिक मॉलिक्यूल को वाटर में डिसॉल्व करते हैं तो वो टूटकर अपने आयन बनाता है। ए बी है, ए बी के 100 मॉलिक्यूल लिए, अब ये पॉजिटिव एंड नेगेटिव बना दिया। इसको हम लिखते हैं एक्वस करके लिखते हैं, याद होगा आपको, एक्वस लिखते हैं, ये सॉलिड था। अब ये कितने बने ये इस पे डिपेंड करता है कि ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है या वीक इलेक्ट्रोलाइट है। अगर ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है और 100% आयोनाइजेशन हो रहा है, तो अगर मैंने 100 मॉलिक्यूल लिए थे तो आयोनाइजेशन होने के बाद यहाँ 0 बचेंगे और 100 ये हो जाएंगे, 100 ये हो जाएंगे। तो 100 में से 100 आयोनाइज हो गए, डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन 1 रहा। दूसरी बात, अगर मैं कोई एक्स वाई मॉलिक्यूल लेता हूं, ये वीक इलेक्ट्रोलाइट है, वीक इलेक्ट्रोलाइट होने का मतलब ये पूरा नहीं टूटता है, एक्स पॉजिटिव वाई नेगेटिव। शुरू में जब हमने रिएक्शन किया तो ये जीरो कॉन्सेंट्रेशन था, जब हमने डिसॉल्व नहीं किया, आफ्टर टाइम टी मान लो 2% ये डिसोसिएट हो गया, 100 लिए थे शुरू में, ये जीरो थे, ये जीरो थे, थोड़ी देर के बाद दो एक्स पॉजिटिव और दो वाई नेगेटिव, अगर दो एक्स बनेंगे तो दो ही वाई बनेंगे, आप एक, एक वाई पॉजिटिव दो एक्स पॉजिटिव तो लिख ही नहीं सकते ना भाई। जब एक्स वाई तोड़ दिया तो या तो एक तोड़ोगे या दो तोड़ोगे, अकेले एक्स पॉजिटिव को थोड़ी निकाल लोगे। एक्स पॉजिटिव टूटेगा तो वाई नेगेटिव भी बनेगा साथ। एक्स पॉजिटिव वाई नेगेटिव ये दोनों बनाए मैंने, मान लो दो ये बनाए दो ये बनाए, तो 100 में से जितने डिसोसिएट हुए उतने माइनस कर दिए, ये बचे 98।
तो यहाँ पर 100 इनिशियली लिए थे मैंने, डिसोसिएट हुए दो, 0.02 डिग्री ऑफ डिसोसिएशन हो गई। बहुत सिंपल सा कंसेप्ट है, इसे हम बोलते हैं alpha. Number of dissociated molecule लिखना है ऊपर, नीचे टोटल मॉलिक्यूल जो इनिशियली लिए थे वो मोल में लिख लो, हजार दस हजार में लिख लो, मॉलिक्यूल में लिख लो, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन उतनी आएगी क्योंकि रेशो है। वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए ये वैल्यू कम होती चली जाएगी, जितनी वैल्यू कम है उतना वीक इलेक्ट्रोलाइट होगा, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए वैल्यू बढ़ती चली जाएगी। एक से ज्यादा ये वैल्यू कभी हो नहीं सकती है। एक से ज्यादा करने का मतलब ये है कि हमने 100 मॉलिक्यूल लिए थे और 150 डिसोसिएट हो गए, तो ये तो कहानी बन गई ना, ये तो नेता कर सकते हैं, ये काम हम लोग तो नहीं कर सकते। 100 मॉलिक्यूल लिए थे और उसमें से 100 ही तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम 100 ही तो कर सकते हैं ना। ये तो ऐसा हो गया कि भैया पेपर दिया आपने 100 नंबर में से 105 मिल गए आपको, तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम भाई हद होगी तो 100 में से 100 मिल जाएंगे, उससे ज्यादा तो नहीं मिलेंगे ना। तो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन 1 मैक्सिमम बस, अल्फा की वैल्यू, डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन भी हम इसे कह सकते हैं, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन भी कह सकते हैं। तो ये डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन की मैं बात कर रहा हूं। तो जब हम अल्फा कैलकुलेट करेंगे तो अल्फा निकालने के लिए फॉर्मूला तो अब मैंने बता ही दिया आपको, ये जो थ्योरी है Arrhenius theory of electrolytic dissociation हम इसे कहते हैं। इलेक्ट्रोलाइटिक का मतलब जो कैटायन एनायन में टूट जाते हैं वाटर में। In aqueous solution, the molecule of electrolyte undergoes spontaneous dissociation. हमें कुछ करना नहीं पड़ता उसमें, बस वो खुद वाटर जैसे नमक डाल देते हैं तो वाटर खुद Na पॉजिटिव को लेकर के चला जाता है, पॉजिटिव नेगेटिव आयन में ये डिसोसिएट हो जाएगा। अब जो मेन बात है आपके काम की वो ये बात में, ये फॉर्मूला आपको याद रखना, डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन या dissociation also number of dissociated molecule, total number of molecule taken initially before dissociation जितने लिए, तो ये वैल्यू तो कभी ज्यादा हो ही नहीं सकती, इससे ज्यादा ज्यादा बराबर होगी, बराबर होगी तो बस मैक्सिमम डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन 1 आएगा। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए ये वैल्यू ज्यादा होती है 1 के पास, वीक के लिए ये कम होती है। अब अगर वीक इलेक्ट्रोलाइट है तब वो इक्विलिब्रियम एस्टेब्लिश करता है। जैसे मान लो मैं KCl लेता हूं, ये 99% आयोनाइज हो रहा है, तो K positive plus Cl negative, इसके इक्विलिब्रियम की कंडीशन है, हम शिफ्ट कर सकते हैं, बैकवर्ड कर सकते हैं, बाहर से K पॉजिटिव ऐड कर दिया बैकवर्ड हो जाएगा, KCl ऐड कर दिया फॉरवर्ड हो गया।
तो ये जो K है ये EQUILIBRIUM कांस्टेंट कहलाएगा। इसके लिए क्या होगा equilibrium constant? Concentration of K positive plus concentration of Cl negative divided by concentration of KCl। ये EQUILIBRIUM स्टेट जिसमें डिसोसिएशन हो जाता है ये IONIC EQUILIBRIUM कहलाती है। कोई खास फर्क नहीं है, बस एक डिग्री ऑफ डिसोसिएशन वहां पर नहीं आता होता था। जब हम पढ़ते थे केमिकल EQUILIBRIUM तो वहां डिग्री ऑफ डिसोसिएशन का कोई एग्जाम्पल किसी तरीके का हमने नहीं किया था। अब ये करने के बाद हम IONIc EQUILIBRIUM से करने के बाद अप्लाई कर सकते हैं। तो डिग्री ऑफ डिसोसिएशन में IONIc EQUILIBRIUM का पता चल गया हमें कि क्या होता है। K positive plus Cl negative, ये रिवर्सिबल है रिएक्शन। अगर मैं इसे हीट करके सारा का सारा जो वाटर है वो इवेपोरेट कर दूं तो ये फिर से डिसोसिएशन खत्म होकर KCl बना देगा, यानी रिवर्स हो जाएगा। ऐसे EQUILIBRIUM स्टेट को हम क्या बोलते हैं? IONIc EQUILIBRIUM बोलते हैं। ये आयोनाइजेशन किन बातों पर डिपेंड करता है, बहुत सारी चीजें आपको सीखनी पड़ेंगी। मेरे पास कोई मॉलिक्यूल ए बी है, सपोज करते हैं एक ए बी है सॉलिड, मैं उसे आयोनाइज कर रहा हूं, वाटर ऐड कर दिया मैंने, ए पॉजिटिव बी नेगेटिव में टूट गया। तो ये EQUILIBRIUM फॉरवर्ड बैकवर्ड, कम बैकवर्ड ज्यादा फॉरवर्ड हो सकता है, या मैं ज्यादा फॉरवर्ड कम बैकवर्ड कर सकता हूं, गवर्न कर सकता हूं। तो कौन से फैक्टर हैं जो इस EQUILIBRIUM को गवर्न करते हैं? तो अभी हम वो फैक्टर पढ़ने वाले हैं जो इस रिवर्सिबिलिटी को गवर्न करते हैं, या अगर मैं सिंपल शब्दों में बोल दूं तो जो डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन को गवर्न करते हैं। डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन मतलब EQUILIBRIUM किधर ज्यादा है, फॉरवर्ड ज्यादा है, बैकवर्ड ज्यादा है। डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन बढ़ सकती है किसी कंडीशन में, किसी कंडीशन में कम हो सकती है। एक टेम्परेचर मैंने कम टेम्परेचर यहां लिया, मान लो माइनस फाइव डिग्री सेल्सियस ले लिया, इस पर ये आयोनाइज हो गया, ये हो रहा है। अब मैंने टेम्परेचर बढ़ाया, ज्यादा ए पॉजिटिव बी नेगेटिव बनने लगा, तो अल्फा तो बढ़ गया ना भाई, डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन बढ़ गया, क्योंकि नंबर ऑफ डिसोसिएबल मॉलिक्यूल्स बढ़ गए, तो टेम्परेचर पे डिपेंडेंसी हो जाएगी। तो ऐसे और भी बहुत सारी चीजें हैं जिस पर डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन डिपेंड करती है। देखते हैं क्या-क्या चीजें हैं, बड़ी इंपॉर्टेंट बात है ये भी, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन या आयोनाइजेशन। जो डाइल्यूशन होता है वो बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। हम क्या करते हैं, नमक घोल के देखो पानी में, एक किसी ग्लास में आप एक चम्मच पानी लो, थोड़ा सा पांच एम एल चार एम एल ले लिया, ऊपर से एक चम्मच नमक डाल दिया, थोड़ा सा तो घुल जाएगा, थोड़ा सा वैसा ही रहेगा, वो नमक तो सॉलिड नजर आ जाएगा। इतना थोड़ा सा पानी लिया हमने, कॉन्सेंट्रेटेड सेचुरेटेड सॉल्यूशन बन गया, डिसॉल्व नहीं हुआ पूरा, सारा आयनाइज नहीं हुआ, सॉलिड दिख रहा है, कहाँ हो गया आयनाइज? आपने पानी और डाल दिया, दस बीस पचास एम एल, यहाँ तक ग्लास भर दिया, सारा घुल जाएगा। तो डाइल्यूशन पर डिपेंड किया ना आयोनाइजेशन। जैसे जैसे आप वाटर का अमाउंट बढ़ाते चले गए, ऐसे ऐसे डाइल्यूशन बढ़ता चला गया। जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट हैं, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, अब मैं काम की बात पर आ रहा हूं। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का मतलब जो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोनेगेटिव इलेक्ट्रोपॉजिटिव से मिलकर बने हैं, मेटल नॉन मेटल से बने हैं, जो परफेक्ट आयनिक बॉन्ड बना रहे हैं, उनका डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन डाइल्यूशन करने पर, काफी डाइल्यूट करने पर वन हो जाता है। NaCl का ही एग्जांपल लो भाई आप, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में लिखा है हमने इसे, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप दस ग्राम NaCl लेकर टेन ग्राम लिया और एक ड्रॉप पानी की डाल दिया तो सारा आयनाइज हो जाएगा। एक ड्रॉप में नहीं डिसॉल्व होगा ना, दो तीन ड्रॉप में भी नहीं होगा, आपको कम से कम पचास एम एल। तो जैसे जैसे वाटर का अमाउंट बढ़ते जा बढ़ाते जाओगे, ऐसे ऐसे ये आयनाइज होता जाएगा। एक लिमिट आएगी जब काफी डाइल्यूट हो जाएगा तो सारा आयनाइज हो चुकेगा। तो डिग्री ऑफ आयनाइजेशन क्या हुई? डाइल्यूशन के साथ साथ बढ़ती जा रही है। डाइल्यूशन मतलब हम ज्यादा सॉल्वेंट यूज करते जा रहे हैं। लेकिन वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए ये बात सच नहीं होगी, वन नहीं होगी वीक इलेक्ट्रोलाइट के लिए। हाँ, बढ़ तो जाएगी आयोनाइजेशन, जैसे जैसे हम वाटर ऐड करेंगे, जैसे जैसे हम डाइल्यूशन करेंगे, आयोनाइजेशन बढ़ेगा, लेकिन वन नहीं होगा। वन होने का क्या मतलब है? अल्फा, अल्फा वन होने का मतलब है हंड्रेड परसेंट मॉलिक्यूल आयोनाइज हो गए, सॉलिड कुछ नहीं बचा। अल्फा वन ना होने का मतलब पूरे हंड्रेड परसेंट आयोनाइज नहीं हुए, वन से कम आ रही वैल्यू। जो फॉर्मूला है उस पर ध्यान दे करके सोचो। तो वेल नॉर्मल डाइल्यूशन अगर हम करते हैं और हम स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए ये वैल्यू वन देखते हैं, while it is very less than one for weak electrolyte.
इसके अलावा जो सॉल्वेंट है उस पर भी तो डिपेंड करेगा ना भाई। नमक की बात करते हैं, चलो आज NaCl ही सही, सोडियम क्लोराइड, टेस्ट ट्यूब ली एक, नमक डाल दिया एक चम्मच, पानी डाल दिया, घुल जाएगा? यस घुल जाएगा। आयोनाइज हो जाएगा? यस आयोनाइज हो जाएगा। ठीक है, solvent water, okay tested, ionization हो गया। दूसरा एक्सपेरिमेंट, टेस्ट ट्यूब ली, नमक वही सेम उतना ही अमाउंट, इस बार पानी नहीं डालते, ऑयल डालते हैं। मस्टर्ड ऑयल लिया, किचन में गए, दो तीन चम्मच लिए, ज्यादा मत लेना, डांट पड़ेगी ज्यादा वरना। जैसे ही इसमें अगर दो तीन चम्मच डालोगे डिसॉल्व नहीं होगा ये। तो भाई इसका आयोनाइजेशन होना सॉल्वेंट पर भी तो डिपेंड कर रहा है। ऐसा थोड़ी है कि बस सॉल्वेंट हो कोई भी हो, नहीं, सॉल्वेंट की पोलैरिटी पर, सॉल्वेंट की आयोनाइज करने की पावर पर, जिसको हम एक वर्ड देते हैं सॉल्वेंट के लिए, ये पोलैरिटी चेक की जाती है, डाई इलेक्ट्रिक कांस्टेंट बोलते हैं हम। एक वैल्यू होती है हर सॉल्वेंट के लिए जो वो ये बताती है कि ये सॉल्वेंट कितना पोलर है, कितना पोलर नहीं है। जो पोलर सॉल्वेंट होते हैं जैसे वाटर है, भाई ये वर्ड तो बहुत दिन पहले से पढ़ते आ रहे हो, polar, polar del negative del positive, ये पोलर। इसको नापने का एक तरीका होता है पोलर सॉल्वेंट पोलैरिटी चेक करने का, उसे हम डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट कहते हैं। जिनके डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट ज्यादा होते हैं, या अगर सिंपल भाषा में बोलें तो जो ज्यादा पोलर होता है वो ज्यादा आयोनाइजेशन करता है। जिनके डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट कम होते हैं, यानी जो नॉन पोलर होता है, जैसे ऑयल, जैसे साइक्लोहेक्सेन, जैसे बेंजीन, ये पोलर नहीं है, ये आयोनाइजेशन को प्रमोट नहीं करते हैं। तो दूसरा फैक्टर क्या हुआ, डाइइलेक्ट्रिक कांस्टेंट ऑफ सॉल्वेंट या पोलैरिटी ऑफ सॉल्वेंट, सिंपल भाषा में बोले। इसके लिए जो सबसे अच्छा सॉल्वेंट माना जाता है दुनिया में वो वाटर, आसानी से सब जगह अवेलेबल, सस्ता, सुंदर, टिकाऊ। वाटर एक ऐसा सॉल्वेंट है जो आयोनाइजेशन के लिए इस्तेमाल किया जाता है हर जगह, कहीं पर भी। वाटर जो है वो सिर्फ ऐसा नहीं है कि हमारी लाइफ के लिए जरूरी है, लाइफ जो सारी दुनिया में और सारी चीजें चल रही हैं, इंडस्ट्रीज चल रही हैं, खाना पक रहा है और दूसरी सारी चीजें, उसके लिए भी वाटर के बिना नहीं काम चलता। कोई भी केमिकल रिएक्शन करना हो, लगभग 99.9% केसेस में जो मीडियम रिक्वायर्ड होता है हमें रिएक्शन का, वो वाटर चाहिए होता है। लाइफ के अलावा भी जो रिएक्शन चल रहे हैं वो भी वाटर के बिना नहीं होते।
तो अगर लाइफ भी किसी और चीज से चला लोगे तो बाकी सारी चीजें बंद हो जाएंगी फिर। तो वाटर एक ऐसा सॉल्वेंट है जो आयोनाइजेशन करने में मदद करता है। सेकंड पार्ट एक ये हो गया हमारा। इसके अलावा हम अल्फा यानी डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन, अभी हमने एक पढ़ा, डाइल्यूशन बढ़ाते हैं तो आयोनाइजेशन बढ़ता है। डाइल्यूशन बढ़ाना मतलब कॉन्सेंट्रेशन कम करना, कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन आपने क्या किया, बढ़ा दिया तो डाइल्यूशन हो जाएगा। कॉन्सेंट्रेशन ऑफ सॉल्यूशन बढ़ा दिया तो क्या हुआ, डाइल्यूशन कम हो गया। तो अल्फा किस पर डिपेंड करेगा, अल्फा बढ़ता चला जाएगा जब हम कॉन्सेंट्रेशन सॉल्यूशन का बढ़ा देंगे, यानी इनवर्सली रिलेटेड होगा। कॉन्सेंट्रेशन जितना हम कम करेंगे उतना वैल्यू अल्फा की ज्यादा होगी। यानी कॉन्सेंट्रेशन, भाई अगर किसी को नहीं समझ लग रही है तो दोबारा से देखो। 50 एम एल पानी लिया, इसमें 10 चम्मच नमक डाल दिए, 10 स्पून्स, ये कॉन्सेंट्रेटेड बना। ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड मतलब डाइल्यूट कम, कॉन्सेंट्रेटेड डाइल्यूट इनवर्सली रिलेटेड है ना। तो अभी हम बोल रहे थे कि डाइल्यूशन बढ़ता है तो अल्फा बढ़ता है, लेकिन डाइल्यूशन एंड कॉन्सेंट्रेशन एक दूसरे के इनवर्सली रिलेटेड है। तो कॉन्सेंट्रेशन बढ़ेगा तो अल्फा कम होगा। जितना ज्यादा कॉन्सेंट्रेटेड करते जाओगे आयोनाइज कम होता रहेगा। ये भाई 10 चम्मच डाल दिए, 15 20 21 22 50, तो अब तो ये खत्म हो जाएगा सारा का सारा, यहाँ बस नमक ही बचेगा, आयोनाइज होना बंद। मतलब जैसे जैसे कॉन्सेंट्रेशन बढ़ा रहे हो डिसोसिएशन होना कम होता चला जा रहा है, इनवर्सली रिलेटेड है। इसी तरह से कॉन्सेंट्रेशन का मतलब जितना ज्यादा अमाउंट डाला आपने उतना ही कॉन्सेंट्रेशन होगा। तो ये वेट ऑफ सॉल्वेंट के ये करेक्ट करना पड़ेगा, वेट ऑफ सॉल्यूट, सॉल्यूशन नहीं, वेट ऑफ सॉल्यूट के भी इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है ये, और डाइल्यूशन के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, ये तो हम कर ही चुके हैं। टेम्परेचर के साथ साथ ये वैल्यू बढ़ती चली जाती है, ये अभी मैंने आपको बताई बात। हमने अगर किसी इलेक्ट्रोलाइट का टेम्परेचर बढ़ाया तो टेम्परेचर बढ़ाने पर अल्फा की वैल्यू बढ़ेगी। अल्फा की वैल्यू बढ़ने का मतलब आयोनाइजेशन बढ़ेगा, EQUILIBRIUM राइट साइड पर शिफ्ट होगा, ज्यादा कैटायन ज्यादा एनायन बनेंगे, EQUILIBRIUM कांस्टेंट बढ़ जाएगा। अल्फा का रिलेशन के के साथ भी होता है। एक और बड़ी काम की बात है, ये तो मेन बात आ गई है आज की, ये टेम्परेचर का तो हो ही गया, वेल हमने कर ही लिया ये।
हम एक केमिकल EQUILIBRIUM पढ़ा करते थे, छोड़ दो आयनाइजेशन को, ए प्लस बी रिएक्टेंट है, ये प्रोडक्ट बन रहा है मेरे पास, प्रोडक्ट वन प्लस प्रोडक्ट टू, ये दो बन गए। मेरा आपसे एक क्वेश्चन है जो मैं पूछ रहा हूं, वो ये है कि अगर मैं वन ऑफ द प्रोडक्ट इसमें बाहर से ऐड कर देता हूं तो EQUILIBRIUM किधर शिफ्ट होना चाहिए। बहुत डिटेल से मैंने ले शातेलिए प्रिंसिपल आपको बताया था, ला शातलिए प्रिंसिपल जिसे हम कहते हैं। इस क्वेश्चन का आंसर बताओ। बाहर से one of the product add कर देते हैं तो EQUILIBRIUM बैकवर्ड शिफ्ट हो जाएगा, ये आपने अभी बताया। सेम काम मैं यहां करता हूं, NaCl लेता हूं, वाटर ऐड कर दिया इसमें मैंने, वाटर ऐड करने पर Na पॉजिटिव बन गया, एक्वस बना। बाहर से मैंने Na positive, sorry Cl negative बना, एक्वस बना, ये रिवर्सिबली बन रहा है। अगर मैं वाटर हटा दूंगा तो ये सारा सॉलिड दोबारा बन जाएगा। अब मैंने क्या किया, बाहर से सोडियम क्लोराइड नहीं, सिर्फ Cl नेगेटिव बाहर से ऐड कर दिया। अब Cl नेगेटिव अकेले तो ले नहीं सकते, मान लो कैल्शियम क्लोराइड लेकर के CaCl2, तो ये तो फालतू है, ये तो वन ऑफ द प्रोडक्ट नहीं है, Ca2 पॉजिटिव बनेगा, Cl नेगेटिव बनेगा, लेकिन ये कॉमन है, ये कॉमन है तो वन ऑफ द प्रोडक्ट है ये, तो one of the product that means हमने बाहर से ऐड कर दिया, CaCl2 ऐड कर दिया तो NaCl के सोल्यूशन में। तो ये अगर एक्सेसिव हो जाएगा तो EQUILIBRIUM बैकवर्ड हो जाएगा, सॉलिडिफाई होने के चांस बढ़ जाएंगे इसके। बिल्कुल ले शातेलिए प्रिंसिपल है, इसके अलावा नहीं है कुछ भी। बाहर से वन ऑफ द आयन अगर हम ऐड कर देते हैं, अब वन ऑफ द आयन अकेला आयन तो मिलेगा नहीं, देखो भाई कहीं के टेस्ट ट्यूब में सिर्फ सोडियम पॉजिटिव है, उसके साथ हमें कोई दूसरा डिफरेंट जो कि वन ऑफ द प्रोडक्ट ना हो वो लेना पड़ेगा। जैसे मैंने यहाँ वाइजली क्या यूज किया, Na पॉजिटिव Cl नेगेटिव के साथ बाहर से क्या ऐड किया, Cl negative and Ca2 positive, मतलब CaCl2 ऐड किया। Ca2 पॉजिटिव तो फालतू में गया, ना रिएक्टेंट की तरफ है ना प्रोडक्ट, इसका तो कुछ काम नहीं रहा। लेकिन Cl नेगेटिव जो है वो तो प्रोडक्ट वाली साइड है, वो तो आयनाइज हो जाएगा। तो वो क्या करेगा, वो EQUILIBRIUM को पीछे की तरफ कर देगा, और बैकवर्ड करने पर इसको हम नाम देंगे common ion effect. यहां हम इसका नाम बदल देते हैं बस। common ion effect क्या है कि वन ऑफ द आयन अगर हम बाहर से ऐड कर देते हैं जो सॉल्यूशन में मौजूद हैं तो EQUILIBRIUM बैकवर्ड शिफ्ट हो जाता है।
और इस बात को मैं ऐसे बोल सकता हूं कि आयोनाइजेशन सप्रेस कर जाता है। जब मैंने Cl नेगेटिव ऐड किया तो आयोनाइजेशन होना इसका कम हो गया, यानी रिवर्स ज्यादा हो गया। रिवर्स ज्यादा हो गया मतलब सप्रेस कर गया आयोनाइजेशन। तो आयोनाइजेशन सप्रेस करना ही common ion effect है। ये बड़े काम का कंसेप्ट है, बहुत सारा। अब इसके बाद का जो ionic equilibrium है आधे से ज्यादा common ion effect पर टिका हुआ है। सॉल्युबिलिटी, सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट, ये सब रिलेटेड है सारे के सारे। तो एक चीज पर और डिपेंड करती है डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, और वो है कॉमन आयन। दोबारा से देखो common ion effect क्या है। ए बी था, ये टूट रहा था, ए पॉजिटिव बी नेगेटिव में। हमने इसके लिए डिग्री ऑफ डिसोसिएशन निकाल लिया, अल्फा आ गया कुछ इसका। अब मैंने बाहर से ए पॉजिटिव ऐड कर दिया। ए पॉजिटिव ऐड करने पर बैकवर्ड ज्यादा हो जाएगा, यानी इसका आयोनाइजेशन अब कम हो गया, फॉरवर्ड कम हो गया, तो क्योंकि one of the product add करने पर EQUILIBRIUM बैकवर्ड शिफ्ट हो जाना चाहिए, तो इसकी तो अल्फा तो कम हो गई ना भाई। क्यों हो गई कम अल्फा? कम आयन बन रहे हैं अब, अब आयोनाइजेशन कम हो रहा है, ए पॉजिटिव बी नेगेटिव इस ए बी से की वजह से कम बन पा रहे हैं। तो degree of ionization of an electrolyte decreases, कम क्यों हो जाएगी? क्योंकि बाहर से हम कॉमन आयन एक ऐड कर देंगे। In presence of strong electrolyte having a common ion. ये आज की डेट का दूसरा मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट है। हालांकि है अभी ये थोड़ा ही, लेकिन इस पर बेस बहुत सारी चीजें हम करेंगे। जो common ion effect है आज की डेट का, ये सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है। इसी पर बाकी बचा हुआ ionic equilibrium या उससे रिलेटेड concept हम करेंगे। दो चीजें मेन इंपॉर्टेंट आज की क्लास में मैंने बताई हैं। एक acidic behaviour, left to right move करने पर, अप टू डाउन मूव करने पर, दो टाइप के एसिड, हाइड्राइड, ऑक्सो एसिड। और दूसरी चीज एक और जो डिस्कस की वो degree of dissociation alpha, and alpha किन किन फैक्टर्स पर डिपेंड करता है, उनमें मेनली common ion effect. ये सारी चीजें हमने डिस्कस की। तो चलिए आज की क्लास में हम इतना ही डिस्कस करेंगे। आप लोगों को कोई प्रॉब्लम, डाउट वगैरह है तो मेरे से आप पूछ सकते हो।